नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज पार्ट नंबर 16, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA Hindi मॉडल क्वेश्चन के बारे में। आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं वो BA first year second year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हो चुके हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। ये सारे क्वेश्चन जो है आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, तो बिना आप लोग टाइम वेस्ट किए और बिना आ, वीडियो स्किप किए हुए पूरा देखते रहिएगा, जिससे आप लोगों को आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है इस वीडियो से। ठीक है, ये सारे क्वेश्चन जो है वो इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो BA first year second year third year किसी भी ईयर के छात्रों सभी के लिए, क्योंकि एक हिंदी ऐसा सब्जेक्ट है जो सभी यूनिवर्सिटी और सभी first year second year third year तीनों छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ध्यान से एक एक क्वेश्चन समझिएगा, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, क्योंकि ये सारे कई बार रिपीट हुए हैं, तो इस बार भी आने के बहुत सारे चांसेस हैं। तो इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन रखे गए हैं वो सारे हिंदी के एकांकी से रिलेटेड रखे गए हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम कि हिंदी में एकांकी के से रिलेटेड कम से कम 7 से 8 क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो से आपके 7-8 नंबर क्लियर होने वाले हैं, अगर आप ध्यान से एक एक क्वेश्चन समझते हैं तो। बिना देरी किए पहले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। लिखा है कि शिल्प विधान की दृष्टि से एकांकी के कितने तत्व माने गए हैं। ऑप्शन आप लोग को मिल जाएंगे। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आपको बिना देरी किए बता देता हूँ, सी नंबर हो जाएगा, यानी 7 नंबर। इसमें जितने भी क्वेश्चन के आंसर वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन आने वाले दिनों में जब टेस्ट सीरीज स्टार्ट होगी तो उसमें इन सभी क्वेश्चन का आंसर आप सभी को देना होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन कि छायावादोत्तर युग के एकांकीकार हैं। नंबर 1 से हरिकृष्ण प्रेमी, प्रताप नारायण मिश्र, डॉक्टर लक्ष्मी नारायण, और ऑप्शन लास्ट है कि ए, डा-, जगमोहन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा डॉक्टर लक्ष्मी नारायण। छाया वादोत्तर युग के एकांकीकार, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा डॉक्टर लक्ष्मी नारायण जी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि कबूतर खाना किसकी एकांकी है? ऑप्शन मिल जाएंगे जगदीश चंद्र की, बी नंबर उपेंद्र नाथ अश्क की, सी नंबर अज्ञेय की और डी नंबर जयशंकर प्रसाद की। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर मैं आपको बता दूं बिना देरी के इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर जगदीश चंद्र की। ठीक है, कबूत खा-, कबूतर खाना जो है एकांकी वो जगदीश चंद्र की, राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से हिंदी के प्रमुख एकांकीकार कौन है? नंबर 1 रेणु, उपेंद्र नाथ अश्क, धर्मवीर भारती, डी नंबर जैनेन्द्र। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, मैं आपको बता दूं निम्नलिखित में से जो हिंदी के प्रमुख एकांकीकार माने जाते हैं वो माने जाते हैं उपेंद्र नाथ अश्क, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये सॉरी दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो मैं आपको फिर से बताना चाहूँगा, आप नोट डाउन कर लीजिएगा जो भी आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगे, या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जिससे आपको बाद में आसानी होगी पढ़ने में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि एक घूंट एकांकीकार का रचनाकाल क्या है, यानी कि एक घूंट एकांकी जो है, ठीक है, वो किस सन में इसकी रचना हुई थी। ठीक है, ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं इसमें 1922, 1951, 1929, 1935। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा एक घूंट की रचना हुई थी यानी एकांकी वो हुई थी 1929 ईस्वी में, राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
लिखा है कि हिंदी का प्रथम एकांकी किसे माना जाता है? एक घूंट, नील नील देवी, करवा और बादल की मृत्यु। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ चुका है, तो इस पर जरूर ध्यान दीजिएगा। हिंदी का जो प्रथम एकांकी है वो एक घूंट को माना जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हिंदी एकांकी का जनक किसे माना जाता है? आपको ऑप्शन मिल जाएंगे मोहन राकेश को, रामचंद्र को, भारतेंदु हरिश्चंद्र को, अज्ञेय को। तो हिंदी का जो एकांकी का जनक है वो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को माना जाता है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मातृ मंदिर किसकी एकांकी है? तो मातृ मंदिर है वो ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं धर्मवीर भारती, पूर्ण सिंह, हरि कृष्ण प्रेमी और लास्ट ऑप्शन है महादेवी वर्मा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हरि कृष्ण प्रेमी, मातृ मंदिर की एक इन्हीं की एकांकी, यानी इन्होंने एकांकी की रचना की है। ठीक है, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि संकलय त्रय क्या है? संकलय त्रय क्या है? ऑप्शन मिल जाएगा लघुता, गरिमा, महिमा, समय स्थान कार्य। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा संकलय त्रय है वो समय स्थान कार्य है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा डी नंबर। ओके, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है भोर का तारा एकांकी किसकी है? ऑप्शन आपको मिली जा रहे हैं विष्णु प्रभाकर, जैनेन्द्र, जगदीश चंद्र माथुर और डी नंबर मोहन राकेश। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भोर का तारा एकांकी जगदीश चंद्र माथुर की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एकांकी में सुधार अनिवार्य होता है? नहीं, हाँ, कभी नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो एकांकी में सुधार अनिवार्य होता है, ऑप्शन आपको राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हाँ, एकांकी में सुधार अनिवार्य होता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि नदी प्यासी थी एकांकी किसकी है? धर्मवीर भारती की, रामचंद्र शुक्ल, भारतेंदु की और मोहन राकेश की। तो नदी प्यासी थी एकांकी धर्मवीर भारती की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि दीपदान किस विधा की रचना है? नाटक, एकांकी, उपन्यास, कहानी। तो दीपदान वो एकांकी विधा की रचना है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हिंदी में आधुनिक एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? गुलाब राय को, रामकुमार वर्मा को, शिव पूजन को, धर्मवीर भारती को। तो दीप जो हिंदी में आधुनिक एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह डॉक्टर रामकुमार वर्मा को कहा जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर होता है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होता है बी नंबर। ओके, अब बा-, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि प्रेम योगिनी एकांकी किस युग की रचना है? नंबर एक शुक्लोत्तर युग की, शुक्ल युग की, भारतेंदु युग की और डी नंबर प्रसाद युग की। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा प्रेम योगिनी एकांकी वो भारतेंदु युग की रचना है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ओके, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि करवा एकांकी किसकी कृति है? नंबर एक है अज्ञेय की, जयशंकर प्रसाद की, भुवनेश्वर प्रसाद की और डी नंबर है कृष्ण प्रेमी की। ठीक है, तो करवा एकांकी वो भुवनेश्वर प्रसाद जी की, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से प्रेतात्मक एकांकीकारों में प्रमुख कौन है? नंबर एक धर्मवीर भारती, भुवनेश्वर, ऑप्शन थर्ड है यानी कि सी नंबर विष्णु प्रभाकर और डी नंबर निराला। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों बी नंबर भुवनेश्वर। निम्न में से तो प्रेतात्मक एकांकीकार में प्रमुख है वो है भुवनेश्वर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि बहू की विदा एकांकी किसकी है? नंबर एक विनोद रस्तोगी की, मोहन राकेश की, जगदीश चंद्र माथुर की, शिव पूजन की। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा बहू की विदा एकांकी वो विनोद रस्तोगी की, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। बिना देरी किए हुए, बिना देरी किए हुए अगले क्वेश्चन पे आ गए हम। एकांकी सामान्यतः कितने समय की होनी चाहिए? पचास मिनट की, एक से दो मिनट की, और सी नंबर तीस से पैंतालीस मिनट की और डी नंबर आठ मिनट की। ठीक है, तो जो एकांकी सामान्यता होनी चाहिए वो तीस से पैंतीस मिनट की होनी चाहिए, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाता है वो हो जाता है सी नंबर। ठीक है दोस्तों, अब बात बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि सूखी डाली एकांकी किसकी है? नंबर एक रामचंद्र शुक्ल की, उपेंद्र नाथ अश्क की, जयशंकर प्रसाद की, रामकुमार वर्मा की। तो जो सूखी डाली है वो उपेंद्र नाथ अश्क की एकांकी है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा क्या, बी नंबर। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मिट्टी का शेर एकांकी किसकी है? नंबर एक गंगा प्रसाद श्रीवास्तव की, सेठ गोविंद दास की, कुंवर बहादुर की, डी नंबर गोविंद वल्लभ भाई पंत की। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा मिट्टी का शेर वो गंगा प्रसाद श्रीवास्तव की एकांकी, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा ए नंबर। ठीक है, बिना देरी के अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विकास क्रम की दृष्टि से हिंदी एकांकी साहित्य को कितने भागों में बांटा जा सकता है? नंबर एक है आठ में, बारह में, नौ में, चार में। तो विकास क्रम की दृष्टि से हिंदी एकांकी साहित्य को बांटा जा सकता है, जो संख्या वो चार है, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा डी नंबर। ओके, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। लिखा है कि चरवाहे एकांकी किसकी है? नंबर एक कुंवर बहादुर की, उदय शंकर भट्ट की, उपेंद्र नाथ अश्क की, डी नंबर जयशंकर प्रसाद की। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा चरवाहे एकांकी वो उपेंद्र नाथ अश्क की है, इसलिए राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि डॉक्टर नागेंद्र ने हिंदी एकांकी के विकास के विकास के श्रेय किसे दिया है? यानी कि एका, हिंदी एकांकी में जो विकास हुआ उसका श्रेय किसे दिया है? तो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे जयशंकर प्रसाद, निराला, अज्ञेय, धर्मवीर भारती। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा A number. Doctor Nagendra Verma ji ने हिंदी एकांकी का विकास का जो श्रेय वो डॉक्टर सॉरी जयशंकर प्रसाद जी को दिया है। ठीक, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि चारू मित्र किसकी एकांकी है? ऑप्शन आपको मिल ही जाएंगे। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा चारू मित्र डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी की एकांकी है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा सी नंबर। ओके तो दोस्तों फाइनली आज की इस वीडियो में मैंने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि एकांकी से रिलेटेड थे। आने वाले आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले, अगर आप क्वेश्चन दोबारा रिपीट को रिपीट करते हैं, दोबारा अच्छे समझते हैं तो पढ़ के जाते हैं तो ठीक है। अगर आपका कोई क्वेश्चन इसके अलावा कोई सुझाव, अगर आप और भी क्वेश्चन चाहते हैं इससे रिलेटेड तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। किसी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए तब भी आप कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो और आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके, क्योंकि इस चैनल पे आपको आपके आने वाले एग्जाम के लिए तैयारी कराई जाती है। तो ठीक है, हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।